नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। हाल ही में खबर सुर्खियों में रही कि शाहरुख खान की पत्नी गौरी खान का 30 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी के मामले में नाम सामने आया है। रिपोर्ट्स रही कि गौरी को एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट ने समन जारी किया है। हालांकि ताज़ा रिपोर्ट्स की माने तो ये खबरें गलत है। हाल ही में आई फर्स्ट पोस्ट की रिपोर्ट के अनुसार गौरी खान को धोखाधड़ी के मामले में समन भेजे जाने की खबर पूरी तरह से अफवाह है। The Quint ने एक सोर्स के हवाले से इस मामले में लिखा है कि कंपनी के खिलाफ कुछ लोगों ने शिकायत दर्ज करवाई है। हालांकि गौरी खान का इससे कोई लेना देना नहीं है, उनका नाम शिकायत में दर्ज नहीं है। शाहरुख खान की पत्नी Gauri Khan real estate company Tulsiani group की ब्रांड एम्बेसडर हैं। इस कंपनी पर पैसा लगाने वाले कुछ इन्वेस्टर्स ने कंपनी पर 30 करोड़ रुपए हड़पने का आरोप लगाया है। दरअसल लखनऊ की सुशांत गोल्फ सिटी में तुलसियानी ग्रुप का एक प्रोजेक्ट चल रहा है। इस प्रोजेक्ट में मुंबई के बिजनेसमैन किरीट जसवंत शाह ने 2015 में 85 लाख रुपए लगाए थे। अब प्रोजेक्ट कंप्लीट होने वाला है, लेकिन तुलसियानी ग्रुप ने किरीट जसवंत को ना पोजीशन दी ना उनके पैसे लौटाए। अब उन्होंने तुलसियानी ग्रुप के कई लोगों के खिलाफ पैसे हड़पने की शिकायत दर्ज की है। रिपोर्ट्स रही कि कंपनी पर होने वाली जांच के दायरे में गौरी खान भी आती है, जो 2015 से इस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बनकर कंपनी का प्रमोशन कर रही हैं। रियल एस्टेट कंपनी के खिलाफ शिकायत दर्ज करने वाले शिकायतकर्ता ने बताया है कि उसने गौरी खान का एड देखने के बाद उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया था। गौरी खान जैसी सेलिब्रिटी का नाम जुड़ा होने पर उन्हें लगा कि ये भरोसे करने लायक प्रोजेक्ट है। खबरें थी कि गौरी खान को एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट ने समन भेजकर पूछा है कि उन्हें इस ग्रुप का ब्रांड एम्बेसडर बनने के लिए कितने रुपए दिए गए थे, उनकी इस कंपनी से डील कैसे हुई थी और उन्हें अब तक प्रोजेक्ट से जुड़ने पर कितने रुपए दिए जा चुके हैं। हालांकि अब ताज़ा रिपोर्ट्स में इन सभी दावों को गलत बताया जा रहा है। इसी के साथ बने रहे Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।